रम सजीवन साज समाज सब बनिता बंधु समेत। बांधवे प्रगुरु चरण प्रभु, चल कर सब ही अचेत। लखन श्री रामचंद्र की जय। वन का सब साज समान सजकर वन के लिए आवश्यक वस्तुओं को साथ लेकर श्री रामचंद्र जी, स्त्री श्री सीता जी और भाई लक्ष्मण जी सहित ब्राह्मण और गुरु के चरणों की वंदना करके सबको अचेत करके चले। निकसी बसिष्ठ द्वार भय ठाणे, देखे लोग बिरह दब दाढ़े। कह प्रिय बचन सकल समुझाए, वे प्रबंध रघुवीर बुलाए। राजमहल से निकलकर श्री रामचंद्र जी वशिष्ठ जी के दरबार पर जा खड़े हुए और देखा कि सब लोग विरह की अग्नि में जल रहे हैं। उन्होंने प्रिय वचन कहकर सबको समझाया। फिर श्री रामचंद्र जी ने ब्राह्मणों की मंडली को बुलाया। श्री राम गुरु सन कह बर शासन दीन है, आदर दान विनय बस कीन है। जाचक दान मान संतोष, मीत पुनीत प्रेम परितोष। गुरु जी से कहकर उन सबको वर्षासन वर्ष भर का भोजन दिए और आदर दान तथा विनय से कह उन्हें वश में कर लिया। फिर याचकों को दान और मान देकर संतुष्ट किया तथा मित्रों को पवित्र प्रेम से प्रसन्न किया। श्री राम। दासी दास बुलाए बहोरी, गोरहि सौंप बोले कर जोरी। सबके सार संहार गोसाई, करब जनक जननी की नाई। फिर दास दासियों को बुलाकर उन्होंने गुरु जी को सौंप कर हाथ जोड़कर बोले, हे गोसाई, इन सबकी माता पिता के समान सार संहार देख रेख करते रहिएगा। श्री राम। बारही बार ज़ोर जुग पानी, कहत राम समसन मृदुबानी। सोई सब भांति मोर हितकारी, जहि ते रहे भुआल सुखारी। श्री रामचंद्र जी बार बार दोनों हाथ जोड़कर सबसे कोमल वाणी कहते हैं कि मेरा कि मेरा सब प्रकार से हितकारी मित्र वही होगा जिसकी चेष्टा से महाराज सुखी रहे। श्री राम। मातु सकल मोरे बिरहे, जहि न होहि दुख दीन। सोई उपाय तुम करहु सब पुरजन परम प्रवीण। लखन श्री रामचंद्र की जय। हे परम चतुर पुरवासी सज्जनों, आप लोग सब वही उपाय करिएगा जिससे मेरी सब माताएँ मेरे विरह के दुख से दुखी ना हो। श्री राम।
यही विधि राम सबहि समझावा, गुरु पद पदम हरस सिर नावा। गणपति गौर गिरी सुख मनाई, चले असीस पाए रघुराई। इस प्रकार श्री रामचंद्र जी ने सबको समझाया और हर्षित होकर गुरु जी के चरण कमलों में सिर नवाया। फिर गणेश जी, पार्वती जी और कौशलपति महादेव जी को मनाकर तथा आशीर्वाद पाकर श्री रघुनाथ जी चले। श्री राम। राम सकल अति भय विषादु, सुन न जाय पुर आरत नादु। कुसगन लंक अवध अति शोकु, हरस विषाद विवश सुर लोकु। श्री रामचंद्र जी के चलते ही बड़ा भारी विषाद हो गया। नगर का अर्तनाद हाहाकार सुना नहीं जाता। लंका में बुरे शगुन होने लगे। अयोध्या में अत्यंत शोक छा गया और देवलोक में सब हर्ष और विषाद दोनों के बस में हो गए। हर्ष इस बात का था कि अब राक्षसों का नाश होगा और विषाद अयोध्या के शोक के कारण था। श्री राम। गई मूर्छा तब भूपत जागे, बोल सुमंत कहन अस लागे। राम चले बन प्राण न जाही, कहीं सुख लागे रहत तन माही। मूर्छा दूर हुई तब राजा जागे और सुमंत्र को बुलाकर ऐसा कहने लगे, श्री राम वन को चले गए पर मेरे प्राण नहीं जा रहे हैं, ना जाने कि ये किसी सुख के लिए शरीर में टिक रहे हैं। श्री राम। यही ते कवन व्यथा बलवाना, जो दुख पाए तजउ तन प्राणा। पुनि धर धीर कह नर नाहू, ले रथ संग सखा तुम जाहू। इससे अधिक बलवती और कौन सी व्यथा होगी जिस दुख को पाकर प्राण शरीर को छोड़ेंगे। फिर धीरज धरकर राजा ने कहा, हे सखा, तुम रथ लेकर श्री राम के साथ जाओ। श्री राम। सुठ सुकुमार कुमार दो जनक सुता सुकुमार, रथ चढ़ाए दिख राय बनो, फिर हो गए दिन चार। लखन श्री रामचंद्र की जय। अत्यंत सुकुमार दोनों राजकुमारों को और सुकुमारी जानकी जी को रथ में चढ़ाकर वन दिखलाकर चार दिन के बाद लौटा लाना। श्री राम। जो नहीं फिर धीर दो भाई, सत्य संद दृढ़ व्रत रघुराई। तो तुम विनय करहु कर जोरी, फिर प्रभु मिथिलेश कुशोरी। यदि धैर्यवान दोनों भाई न लौटे, क्योंकि श्री रघुनाथ जी प्रण के सच्चे और दृढ़ता के से नियम का पालन करने वाले हैं, तो तुम हाथ जोड़कर विनती करना कि हे प्रभु, जनक कुमारी सीता को तो लौटा दीजिए।
जब सिय कानन देख डराई, कहो मोर सिख अवसर पाई। सास ससुर अस कहो संदेशु, पुत्र फिर बन बहुत कलेसु। जब सीता जीवन को देखकर डरे, तब मौका पाकर मेरी यह सीख उनसे कहना कि तुम्हारे सास और ससुर ने ऐसा संदेश कहा है कि हे पुत्री, तुम लौट आओ। वन में बहुत क्लेश हैं। पितुग्रह कबहु कबहु ससुरारी, रहो जहाँ रुचि हो तुम्हारी। यही विधि करहु उपाय कदम्बा, फिर तहो प्रण अब प्राण अब लंबा। कभी पिता के घर, कभी ससुराल, जहाँ तुम्हारी इच्छा हो वहीं रहना। इस प्रकार तुम बहुत से उपाय करना। यदि सीता जी लौट आई तो प्राण मेरे प्राणों को सहारा हो जाएगा। श्रीराम। नाही त मोर मरन परिणामा, कछु न बसाए भय विधि वामा। कछु न बसाए भय विधि वामा। यस कह मूर्छ परा मही राऊ, राम लखन सियान दिखाऊ। नहीं तो अंत में मेरा मरण ही होगा। विधाता के विपरीत होने पर कुछ बस नहीं चलता। हा राम, लक्ष्मण और सीता को लाकर दिखाओ। ऐसा कहकर राजा मूर्छित होकर पृथ्वी पर गिर पड़े। श्री राम। पाए रजाय सुनाय सिरो, रथ वथ बेग बनाए गयो जहाँ बाहिर नगर। सीय सहित दो भाई, लखन श्री रामचंद्र की जय, पवन सुत हनुमान की जय, गोसाई तुलसीदास की जय, बोलो भाई सब संतन की जय।